हेलो नमस्ते to all of you. Tenth standard का यहाँ पर महाराष्ट्र बोर्ड एट केमिस्ट्री का चैप्टर देखेंगे Metallurgy. तो let's start. यहाँ पर देखिएगा फर्स्ट पेज पर आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको physical properties of the metals दिया है, यानी कि मेटल्स का क्या है फिजिकल प्रॉपर्टीज बताया गया है। फिजिकल यानी कि आपको मेटल ऊपर ऊपर से कैसे दिखाई देता है। मेटल्स रहता है वो सॉलिड स्टेट में रहता है, लेकिन यहाँ पर मर्क्यूरी एंड गैलियम रहते हैं वो लिक्विड स्टेट में रहते हैं रूम टेम्परेचर पर, ये इसका एक्सेप्शन है। बाकी के सब मेटल्स क्या सॉलिड स्टेट में रहते हैं। लस्टरस यानी कि क्या शाइन होना, एबिलिटी टू शाइन। मेटल्स क्या रहते हैं लस्टरस रहते हैं। आयरन को देखिएगा ना, स्टील को वगैरह, ओके। हम्म। और बाद में देखिएगा यहाँ पर डक्टिलिटी। डक्टिलिटी यानी कि क्या, अगर मेटल को आप मोल्टन फॉर्म में, अ, बनाओगे तो अगर उससे, उसमें से आप खींचोगे यानी कि थ्रेड निकालोगे तो वो थ्रेड निकलेगा। इस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं डक्टिलिटी कहते हैं। तो मेटल्स क्या रहते हैं, डक्टाइल रहते हैं। मैलेबल यानी कि क्या, अगर आप मेटल को हैमर से हैमरिंग करोगे तो वो थिन शीट में बदल जाएगा, इसको हम कहते हैं मैलेबिलिटी कहते हैं। मेटल जो रहते हैं आपके गुड कंडक्टर रहते हैं हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी के। सबके सब मेटल्स हार्ड रहते हैं, लेकिन lithium, sodium and the potassium ये एक्सेप्शन है इसका। इनको हम क-, ये इनको हम नाइफ से काट भी सकते हैं, यानी कि ये इतने सॉफ्ट रहते हैं। बाकी के मेटल क्या सबके सब हार्ड रहेंगे। आयरन को आप काट सकते हो क्या? नहीं, लेकिन lithium, sodium and potassium exception है। बाद में देखिएगा मेटल्स का जो melting point and the boiling point रहता है वो हाई रहता है। उन्होंने टंगस्टन बताया है जो बल्ब में यूज़ करते हैं हम। इसका मेल्टिंग पॉइंट देखो इतना है, यानी कि काफ़ी हाई है। बाद में देखिएगा यहाँ पर, लेकिन इसका भी एक्सेप्शन है। सबके सब metals high melting point and boiling point रहता है, लेकिन कुछ metal sodium, potassium, mercury, gallium, इनका मेल्टिंग पॉइंट क्या रहता है, लो रहता है। बाद में सोनोरस यानी कि क्या रहता है, अगर आप मेटल के ऊपर स्ट्राइक करोगे तो उसमें से आवाज़ आएगा। इस प्रॉपर्टी हम कह, इस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं सोनोरस कहते हैं। तो मेटल्स क्या रहते हैं हमारे, सोनोरस रहते हैं। बाद में यहाँ पर देखिएगा physical properties of the non metal. Non metal जो हमारे रहते हैं वो सॉलिड स्टेट में मोस्टली रहते हैं और क्या गैसेस स्टेट में भी ये प्रेजेंट रहते हैं, लेकिन एक ब्रोमीन एक नॉन मेटल है वो ना लिक्विड स्टेट में रहता है रूम टेम्परेचर पर, यानी कि नॉन मेटल हमें सॉलिड में भी, लिक्विड में भी एंड गैस में भी तीनों फॉर्म में दिखाई देते हैं। नॉन मेटल्स लस्टरस नहीं होते, शाइनी नहीं होते और डल रहते हैं, लेकिन इसका एक एक्सेप्शन है आयोडीन, वो क्या है, शाइनी है। बाद में देखिएगा नॉन मेटल्स जो रहते हैं वो हार्ड नहीं रहते, लेकिन डायमंड जो एक एलोट्रॉप है कार्बन का, वो एक्सेप्शन है, वो क्या रहते हैं सबसे हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस है। बाद में देखिएगा नॉन मेटल्स का जो low, uh, melting and boiling point जो रहता है वो लो रहता है।
वो bad conductor of electricity and heat रहता है। बाद में देखिएगा ग्रेफाइट, ग्रेफाइट भी क्या है, एक क्या है, हाँ मेटल्स क्या रहते हैं, बैड कंडक्टर रहते हैं ना इलेक्ट्रिसिटी एंड हीट का, लेकिन एक एक्सेप्शन है। कार्बन का एलोट्रोप ग्रेफाइट ये क्या है, good conductor of heat and electricity है। ये था physical properties of the non metal and physical properties of the metals. Next देखिएगा आपके बुक में क्या दिया है। ओके, हाँ यहाँ पर देखिएगा सबसे पहले उन्होंने बताया है मेटल्स इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम्स रहते हैं। सर कुछ नहीं समझा, देखो क्या रहते हैं इलेक्ट्रोपॉजिटिव, यानी कि यहाँ पर देखो ये सोडियम है, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ग्यारह है, यानी कि टू एट वन इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा। अगर इसको स्टेबल होना है तो उसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में एट होने चाहिए, लेकिन यहाँ पर ये एट इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन है, एक है, तो ए इसको क्या करेगा, किसी को तो डोनेट करेगा। डोनेट करेगा तो जो भी डोनेट करता है केमिस्ट्री में उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, यानी कि पॉजिटिव को हम कहते हैं कैटायन कहते हैं। तो ये कौन सा एटम हुआ, इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम हुआ। ये मेटल है, सोडियम क्या है, मेटल है, इसके ऊपर कौन सा चार्ज आया, इलेक्ट्रो पॉजिटिव, यानी कि पॉजिटिव चार्ज आया। क्यों? क्योंकि इसने स्टेबल होने के लिए एक इलेक्ट्रॉन को डोनेट किया। अभी ये इलेक्ट्रॉन चला जाएगा, एक ऑर्बिट भी चली जाएगी, तो एक लास्ट वाले ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, आठ है, यानी कि ऑक्टेट कंप्लीट है। तो जो हमारा सोडियम था वो क्या हो गया, स्टेबल हो गया। इसलिए मेटल्स जो रहते हैं वो रिएक्टिव होते हैं, they lose the electron easily. इसने एक इलेक्ट्रॉन इजीली दिया ना, यस, और पॉजिटिव चार्ज आयन फॉर्म हुआ। यहाँ पर बताया है जो भी, जो भी सब्सटेंस रहते हैं वो गुड कंडक्टर ऑफ हीट के और जो रहते हैं गुड कंडक्टर ऑफ हीट रहते हैं वो ऑलरेडी क्या होते हैं, वो गुड कंडक्टर इलेक्ट्रिसिटी पे, इलेक्ट्रिसिटी के भी होते हैं। लेकिन, लेकिन एक एक्सेप्शन है, देखिएगा जो डायमंड है वो बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, लेकिन गुड कंडक्टर ऑफ हीट है। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं था, लेकिन फिर भी मैंने आपको बता दिया। ओके, यहाँ पर देखिएगा अभी हम देखेंगे इनका केमिकल प्रॉपर्टीज। ये एक्टिविटी इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पर देखिएगा रिएक्शन ऑफ द मेटल्स, क्या देखेंगे हम, रिएक्शन ऑफ द मेटल्स. तो अगर हम मेटल्स का रिएक्शन अभी हम देखते हैं, ये क्या है, केमिकल प्रॉपर्टीज है। ये फिजिकल प्रॉपर्टी हमने मेटल का देख लिया। यहाँ पर अभी हम देखेंगे chemical properties of the metal. तो आपको एक मेटल लेना है, उसका रिएक्शन ऑक्सीजन के साथ करना है, तो आपको मिलेगा मेटल का ऑक्साइड। मैंने यहाँ पर दिया है, आप देख सकते हो क्या मिलेगा, मेटल का ऑक्साइड। सर कुछ नहीं समझा, देखो यहाँ पर उन्होंने Na लिया है, यानी कि सोडियम मेटल लिया है। मेटल के लिए सोडियम मेटल यहाँ पर लिया उन्होंने। बाद में इसका रिएक्शन किसके साथ किया, ऑक्सीजन के साथ किया। ओके, ये ऑक्सीजन के साथ किया। बाद में हमें क्या मिलेगा, मेटल का ऑक्साइड। मेटल यानी कि क्या, सोडियम मेटल था। ओके, हाँ, इसका ऑक्साइड मिलेगा और एन ए टू ओ आया। सर ये एन ए टू ओ कैसे आया थोड़ा बताओ। अभी काम करेगा, आपको वैलेंसी मालूम होनी चाहिए। देखो अभी वैलेंसी को हम काम में लेते हैं। यहाँ पर हमने सबसे पहले एन ए लिया और यहाँ पर ओ लिया। ओके, हाँ, ये क्या क्या था, इसमें क्या क्या एन ए एंड द ओ है। ओके, यहाँ पर सोडियम का वैलेंसी वन रहता है, क्यों? क्योंकि ओ एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देता है, two eight comma one A electronic configuration रहता है, एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देता है, तो इसकी वैलेंसी कितनी आ गई, वन आ गई।
इसका एटॉमिक नंबर रहता है eight, two comma six electronic configuration है। इसको स्टेबल होने के लिए दो इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत होती है, इस, इसलिए ऑक्सीजन दो इलेक्ट्रॉन लेता है। अभी हम क्या करेंगे, इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे। ये क्या बनेगा, एन ए टू ओ बनेगा, यस लिखा, और ये ऑक्सीजन का एक यहाँ पर चला जाएगा, एक नहीं लिया तो भी चलेगा, एन ए टू ओ बन गया। अभी हम इसको स्टेबल करते हैं, तो ध्यान से देखिएगा, जब भी आपको स्टेबल करना होगा तो आप क्या करोगे, जब भी आपको स्टेबल करना है तो सबसे पहले आप एरो देखोगे और एरो के बाजू में जो भी रहता है वो प्रोडक्ट रहता है, वहाँ पर देखोगे। यहाँ पर सोडियम के कितने एटम्स है, यहाँ पर दो एटम्स है, तो यहाँ पर दो है तो यहाँ पर रिएक्टेंट में भी दो होने चाहिए, लेकिन यहाँ पर कितना है, एक ही है, तो मैं इसके आगे दो लगाता हूँ। अभी ए भी दो, ए भी दो, सोडियम बैलेंस हो गया। बाद में देखो ऑक्सीजन की बारी आती है, ऑक्सीजन यहाँ पर सिर्फ एक है और यहाँ पर कितना है, दो है, क्या है, दो। तो मैं क्या करता हूँ, इसके आगे दो लिखता हूँ, इसके नीचे नहीं लिखने का, किसी के भी पैर छूने का नहीं, उसके आगे। तो ए दो जो है सोडियम का भी है और ये ऑक्सीजन का भी है, लेकिन ऑक्सीजन तो सर दो हो गया, लेकिन यहाँ पर दो लिखने से सोडियम का क्या होगा, सोडियम का जो Na का एटम है वो बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि देखो ए एन ए टू था, अभी हमने उसके आगे टू लगा दिया, तो यहाँ पर सोडियम के कितने एटम्स है, तो यहाँ पर सामने वाला जो रहता है और पैर में जो रहता है इनका मल्टीप्लिकेशन होता है। टू कॉमा टू कितना हुआ, फोर हुआ। तो यहाँ पर सोडियम कितने हुए अभी, चार हुए यहाँ पर प्रोडक्ट में, टू टू ज़ा फोर हुए, और यहाँ पर कितने, सिर्फ टू है, तो हम ना यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई करते हैं, टू टू ज़ा फोर, ये बनेगा फोर एन ए। देखो एज इट इज़ मैंने बैलेंस करके दिखाया, वहाँ पर बताया है, ओके। हाँ, बाद में देखो, और उन्होंने बताया ये सोडियम जो है वो हाईली रिएक्टिव है, वो क्या करता है, फायर कैच करता है, मतलब उनमें आग लग जाती है, तो इसलिए इनको टू प्रिवेंट एक्सीडेंट इनको लेबोरेटरी में केरोसिन में डुबो के रखा जाता है, ये आपको पूछ सकते हैं। बाद में उन्होंने क्या किया है, देखो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये मेटल ऑक्साइड लिया है, उसका रिएक्शन वाटर के साथ किया है। अगर आप ऐसे करते हो तो मेटल ऑक्साइड का रिएक्शन आप वाटर के साथ करते हो तो आपको मिलेगा अल्कली, अल्कली यानी कि क्या, बेस मिलेगा एन ए ओ एच, यानी कि अल्कली यानी कि ऐसे बेसेस जो वाटर में पूरी तरीके से डिसॉल्व होते हैं, उन्होंने बताया है। बाद में उन्होंने मैग्नीशियम का भी यहाँ पर एग्जाम्पल दिया है, ये आप देख सकते हो, लेकिन इसका बेसिक कंसेप्ट एक ही है। ऐसे ऐसे याद करो इसको, when metal reacts with oxygen gives us the metal का oxide, metals metals react with oxygen gives us metal का ऑक्साइड, ओके। हाँ, ये हो गई जब हम मेटल का रिएक्शन ऑक्सीजन के साथ करोगे तो क्या होगा। अभी हम देखते हैं इसका सेकंड केमिकल प्रॉपर्टी। अब अभी हमें क्या करना है, मेटल लेना है और मेटल का रिएक्शन हमें वाटर के साथ करना है। किसके साथ करना है, वाटर के साथ करना है। तो चलिए उन्होंने क्या-क्या हमें बताया है ये हम पूरा डिटेल वाइज यहाँ पर स्टडी करेंगे। हाँ, तो मेरे पीछे बोलेगा व्हेन मेटल, जब भी मेटल का रिएक्शन हो जाएगा किसके साथ, जब भी आपके मेटल का रिएक्शन, मेटल का रिएक्शन वाटर के साथ हो जाएगा तो क्या मिलेगा आपको, हाइड्रोक्साइड मिलेगा। क्या मिलेगा, देखो मेटल का रिएक्शन जब भी, मेटल का रिएक्शन जब भी वाटर के साथ करोगे तो आपको क्या मिलेगा, मेटल का हाइड्रोक्साइड, मेटल का क्या मिलेगा, हाइड्रोक्साइड मिलेगा, प्लस हाइड्रोजन गैस लिबरेट होगा। कौन सा गैस लिबरेट होगा, हाइड्रोजन का गैस लिबरेट होगा और इसमें से हीट भी यहाँ पर बाहर आ जाएगी। इस सर एग्जांपल बताओ, बाद में अच्छे तरीके से समझ में आएगा। तो एग्जांपल यहाँ पर <clears throat> मेटल लिया है आपका, उन्होंने सोडियम मेटल लिया है, इसका रिएक्शन हम वाटर के साथ करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, मेटल का हाइड्रोक्साइड मिलेगा, यानी कि Na लिखा, Na क्या है, मेटल है, और हाइड्रोक्साइड यानी कि क्या OH रहता है, तो NaOH मिला मुझे। और क्या मिलेगा मुझे, वाटर मिलेगा, और क्या मिलेगा, हीट प्रोड्यूस हो जाएगी। हाँ इतना तो हुआ, मैंने याद किया, when metals react with water gives us metal का hydroxide plus hydrogen gas and the heat evolve हो जाएगी। ओके, हाँ यहाँ पर बताओ अभी ये रिएक्शन स्टेबल है क्या, नहीं, ये रिएक्शन स्टेबल नहीं है। तो चलो चेक करते हैं। सबसे पहले क्या करने का, जब भी आपको स्टेबल करना होगा तो आप एरो के सामने जो भी प्रोडक्ट रहेगा वो उठाओ। यहाँ पर Na कितना है, एक है, यहाँ पर कितना है, एक है, यानी कि Na यहाँ पर स्टेबल है। बाद में ऑक्सीजन देखो गिनो, यहाँ पर एक है, यहाँ पर कितना है, रिएक्टेंट में एक ही है, यानी कि ये भी स्टेबल है। अभी हम हाइड्रोजन गिनते हैं, यहाँ पर एक है और यहाँ पर दो है, और दो और एक कितने हुए, तीन हुए। तो आपको क्या करना है, इसको क्या करना है, ए क्या है अभी, ए ऑड है, ए क्या है, ऑड है, इसका इवन करना है। तो यानी कि अभी देखो अगर मैं यहाँ पर टू लिखता हूँ तो यहाँ पर हाइड्रोजन कितने हो गए, देखो ए हाइड्रोजन टू बन गया और यहाँ पे ऑलरेडी टू था, तो यहाँ पर कितना फोर, तो पहले ऑड का मैंने इवन बना दिया। ओके, लेकिन यहाँ पर दो लिखने से क्या क्या फ़र्क पड़ा, देखो सोडियम भी दो हो गए, यहाँ पर कितना है सोडियम एक ही है, तो इसके आगे हम दो लिखते हैं। बाद में देखो ऑक्सीजन यहाँ पर कितना है सर, दो है, ये मतलब ये दो रहता है वो सोडियम का भी रहता है, ऑक्सीजन का भी रहता है, हाइड्रोजन का भी रहता है, क्योंकि उसके सामने है। ऑक्सीजन यहाँ पर कितना हो गया, दो हो गए, और यहाँ पर कितने हैं रिएक्टर पे एक ही है, तो इसलिए हम उसके आगे लिखेंगे, ऐसे नीचे नहीं लिखते, किसी के भी पैर छूने का नहीं। तो यहाँ पर ऑक्सीजन कितना हो गया, दो हमने लिख दिया, लेकिन यहाँ पर दो लिखने से हाइड्रोजन में फ़र्क आ गया। हाइड्रोजन कितने बन गए यहाँ पर, हाइड्रोजन देखो कितना बन गया यहाँ पर, टू टू ज़ा फोर बन गए, और यहाँ पर देखो कितना है, यहाँ पर भी टू है और यहाँ पर भी हाइड्रोजन टू है, यानी कि फोर। हाँ, यानी कि अभी ये रिएक्शन बैलेंस हो गए और ये उन्होंने बताया है देखो यहाँ पर। और ये जो रिएक्शन होगी ये विगरसली होगी, यानी कि सोडियम जब भी, सोडियम मेटल का जब भी आप वाटर के साथ रिएक्शन करोगे तो विगरस रिएक्शन होगा।
और liberates the hydrogen gas and heat उसमें से इवॉल्व हो जाएगी। बस इतना याद रखो। बाद में उन्होंने पोटेशियम का भी दिया है, उसका भी मैकेनिज्म एज इट इज़ है। When metal react with the water gives us metal का हाइड्रोक्साइड। यहाँ पर क्या था, पोटेशियम था, इसलिए पोटेशियम हाइड्रोक्साइड बनेगा, hydrogen gas and the heat evolve हो जाएगी। बाद में नंबर आता है कैल्शियम, कैल्शियम मेटल का। कैल्शियम जो रहता है वो लेस रिएक्टिव रहता है, स्लोली रिएक्ट करता है। क्यों? क्योंकि जब भी वो रिएक्शन हो रहा होता है तो कैल्शियम के ऊपर ये हाइड्रोजन के जो हाइड्रोजन गैस जो लिबरेट होता है, ये वाला हाइड्रोजन गैस जो लिबरेट होता है वो उसके ऊपर डिपॉजिट हो जाता है, तो इसलिए इस कैल्शियम के रिएक्शन को वो लेस रिएक्टिव बना देता है कैल्शियम को, तो इसलिए उन्होंने यहाँ पर बताया है। ओके, हाँ, ये रिएक्शन कैसे एज इट इज़ होगी, when metal react with the water gives us metal का हाइड्रोक्साइड। यहाँ पर सी ए ओ एच ट्वाइस बन गया, ये मेटल हाइड्रोक्साइड बना और हाइड्रोजन गैस लिबरेट हुआ और ये रिएक्शन स्लो है। ओके, इतना समझा आपको? हाँ, यहाँ पर देखो सी ए ओ एच ट्वाइस कैसे बना, तो देखिए यहाँ पर देखिए सी ए और ओ एच लिखा, ओ एच का वैलेंसी रहता है वन और कैल्शियम का रहता है टू। ये वैलेंसी आपको क्या करना है, याद करना होता है। अभी देखो ओ एच, अभी इनका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होगा, यहाँ पर सी ए कितना है अभी एक है और ओ एच कितने टू, तो C H O H twice यहाँ पर बन गया। नहीं कुछ समझा तो आप इसे रट्टा मारिएगा, अभी इतना टाइम नहीं है वैलेंसी याद करने का, अभी समय नहीं है। ओके, हम्म। यहाँ पर देखिएगा बाद में aluminium, ferrous and the zinc, ये जो रहते हैं वाटर के साथ रिएक्शन करते हैं, यानी कि मेटल्स रिएक्ट विथ वाटर बनना चाहिए मेटल का हाइड्रोक्साइड, लेकिन मेटल का हाइड्रोक्साइड नहीं बनता, मेटल का ऑक्साइड बनता है, प्लस हाइड्रोजन गैस लिबरेट होता है। इतना याद रखो। ओके, कौन कौन से तीन एलिमेंट है, aluminium, ferrous and the zinc. आगे मैं ट्रिक भी आपको बताऊंगा। तो देखिए मेटल जो रहते हैं एल्यूमिनियम, फेरस, जिंक, ये जब भी वाटर के साथ रिएक्शन हो जाते हैं, ये वाटर कैसा चाहिए, स्टीम वाला चाहिए। कैसा चाहिए, स्टीम चाहिए, कोल्ड वाटर नहीं चाहिए इनको। तो क्या देखिए वो एल्यूमिनियम मतलब ऑक्साइड देंगे, मेटल का ऑक्साइड देंगे और उनमें से हाइड्रोजन गैस लिबरेट हो जाएगा। ये थोड़ा आप इसको रिएक्शन को बैलेंस करके देखिएगा, अगर नहीं आता बैलेंस तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं, मैं आपके एग्जाम आने से पहले एक और वीडियो उसके ऊपर बनाने वाला हूँ। तब तक मैंने कुछ वीडियो और बनाए हैं, आप देख लेना। ओके, हम्म। यहाँ पर, यहाँ पर क्या दिया है, reaction of the metal with the water. यहाँ पर एक क्या लिया है, कॉटन का वूल लिया है। ओके, हाँ, और ये वाटर में डुबो के रखा था, यानी कि इसको हीट देगा तो इसमें से स्टीम बाहर, बाहर निकल आ जाएगी, स्टीम बाहर निकल आ जाएगी। तो यहाँ पर मेटल रखा है, तो मेटल का रिएक्शन ऑक्सीजन के साथ होगा, हॉट ऑक्सीजन के साथ होगा। तो उसमें से हमें मालूम है जब भी मेटल का रिएक्शन ऑक्सीजन के साथ होता है तो हाइड्रोजन गैस लिबरेट होता है। तो ये बबल्स आ रहे हैं, किस गैस के हैं, हाइड्रोजन के गैस के हैं, और रिएक्टिविटी में बताया है, मतलब एक्टिविटी में बताया है। यहाँ पर नेक्स्ट देखिएगा, यहाँ पर अभी आपका मेटल का रिएक्शन किसके साथ होगा यहाँ पर देखेंगे। अभी आपको क्या करना है, मेटल का रिएक्शन आपका एक एसिड के साथ करना है। एसिड यानी कि देखो एसिड मेटल कौन कौन से है, magnesium, aluminium, zinc and ferrous, ये इनका Reactivityseries है। यानी कि मैग्नीशियम सबसे ज़्यादा हाईली रिएक्ट होगा एसिड के साथ, बाद में एल्यूमिनियम होगा, बाद में जिंक होगा, और लेस रिएक्टिव कौन है, आयरन है। ओके, यानी कि मैग्नीशियम क्या करेगा, हाईली रिएक्शन दिखाएगा। चलो अभी हम देखते हैं आगे क्या बताया है, इसको डिटेल वाइज देखेंगे, इनमें से कौन-कौन से प्रोडक्ट हमें मिलते हैं। तो अभी इन्होंने क्या लिया है देखिएगा, यहाँ पर देखो अभी मेटल का रिएक्शन हम किसके साथ करेंगे, मेटल का रिएक्शन अभी हम एसिड के साथ करेंगे। तो देखो यहाँ पर उन्होंने मैग्नीशियम का मेटल लिया है और इसका रिएक्शन हम अभी एसिड के साथ करेंगे और हमें क्या मिलेगा, तो क्या मिलेगा, मेटल का हमें सॉल्ट मिलेगा। यानी कि क्या मेटल है Mg और सॉल्ट यानी कि क्या C L two, M G C L two बनेगा और हाइड्रोजन गैस लिबरेट हो जाएगा। क्या लिबरेट हो जाएगा, हाइड्रोजन गैस लिबरेट हो जाएगा। सर ये M G C L two कैसे लिखा आपने, देखो फिर से वैलेंसी का यहाँ पर कंसेप्ट आता है। कैल्शियम सी एल क्लोरीन के वैलेंसी वन रहती है, मैग्नीशियम के टू रहती है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होगा, M G C L two मिलेगा आपको। क्या रिएक्शन स्टेबल है, देखो ट्राई करो, यहाँ पर देखो मैग्नीशियम एक है और यहाँ पर कितना है एक है, यानी कि मैग्नीशियम स्टेबल है। क्लोरीन के एटम यहाँ पर दो है लेकिन यहाँ पर एक ही है, तो इसके आगे हम दो लिखेंगे। लेकिन यहाँ पर दो लिखने से हाइड्रोजन में भी चेंजेस आ गए, हाइड्रोजन यहाँ पर दो है, यहाँ पर देखो हाँ यहाँ पर भी दो, हाँ ये स्टेबल बन गया, देखो एज इट इज़. बाद में एल्यूमिनियम लिया है, फेरस लिया है, जिंक लिया है, इतना समय नहीं है, पूरा का पूरा मैकेनिज्म एक ही है, आप ट्राई करिएगा, बैलेंस करिएगा। क्या है हमारा mechanism, when when metals react with the acid, क्या हमें क्या मिलेगा, मेटल, मेटल का सॉल्ट मिलेगा और हाइड्रोजन गैस लिबरेट हो जाएगा। ओके, बाद में उन्होंने मेटल का रिएक्शन नाइट्रिक एसिड के साथ किया है, एक कॉपर मेटल लिया है और नाइट्रिक एसिड के साथ किया है। नाइट्रिक एसिड क्या है आपका कॉन्सेंट्रेटेड है, तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर कॉपर नाइट्रेट मिलेगा और ना यहाँ पर N O two, N O ऐसे गैस लिबरेट हो जाएगा, प्लस वाटर निकलेगा। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये थोड़ा बैलेंस करके देखिएगा आपका, मतलब अगर बैलेंस भी हो जाता है लेकिन आपका मैच नहीं होगा बुक में, क्योंकि ये क्या है गलत है। क्यों, देखो यहाँ पर तीन कॉपर है और यहाँ पर सिर्फ एक ही कॉपर है, तो ये रिएक्शन क्या है, उन्होंने प्रिंटिंग मिस्टेक है, गलत है। एक्वा रिजियम यानी कि क्या, देखो एक मिक्सचर रहता है उसमें ना H C L, H C L जो रहता है वो ना उसके मॉलिक्यूल्स कितने रहते हैं, तीन रहते हैं, और एच एन ओ थ्री कितने रहते हैं, एच एन ओ थ्री एक रहता है, तो इसका ratio three is to one ये मिक्सचर है। इसमें अगर आप गोल्ड को डालोगे तो क्या हो जाएगा, इसमें अगर आप एक कॉन्सेंट्रेटेड रहते हैं एसिड, ओके, तो अगर आप इसको गोल्ड में डालोगे तो आपका गोल्ड जो होगा, गोल्ड प्लेटिनम, वो क्या हो जाएगा, पूरे के पूरे डिसॉल्व हो जाएंगे। बस इतना समझा। ये एक्वेरिजिया एक सॉल्यूशन रहता है, उसमें अगर आप गोल्ड डालोगे तो आपका गोल्ड एंड द प्लेटिनम ये किसी के साथ रिएक्शन नहीं दिखाते, लेकिन एक्वेरिजिया के साथ रिएक्शन दिखाते हैं।
अभी ये हमने देख लिया, अभी हम देखेंगे मेटल का रिएक्शन। देखो आगे क्या है, चलो देखते हैं। हम्म, अभी क्या है यहाँ पर देखो, ये देखने से पहले मैं आपको एक इम्पोर्टेंट टॉपिक इसके आगे वाला बताता हूँ, बाद में हम आएंगे। ओके, अभी हम आते हैं Reactivityseries के ऊपर। ओके, इसके ऊपर भी आएंगे, कैसे सवाल पूछते हैं इसके ऊपर मैंने एक सेपरेटली भी वीडियो बनाया है, आप वो, अ, प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। ओके, हम्म, अभी मैं आपको बताऊंगा Reactivityseries क्या है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखो, और कैसे याद रखना है इसकी ट्रिक भी बताऊंगा। सर ना पहले ना मुझे ना मेटल रिएक्ट मतलब Reactivityseries यानी कि क्या, ये पहले बताओ। तो देखो यहाँ पर Reactivityseries यानी कि क्या, ये जो आप चार्ट देख रहे हो ये क्या है, ये जो है Reactivityseries है। ओके, इसमें क्या किया है, ये जो मेटल्स है पोटेशियम, सोडियम, लिथियम, कैल्शियम, ये ना डिक्रीजिंग ऑर्डर उनके रिएक्टिविटी के अनुसार लगा है। मतलब पोटेशियम हाईली रिएक्टिव होगा, बाद में सोडियम होगा और सबसे लेस रिएक्टिव आपका गोल्ड हो जाएगा। सवाल पूछेगी कि ऐसे Reactivityseries आपको एग्जाम में देंगे और पूछेंगे कि सबसे लेस रिएक्टिव कौन है। सर गोल्ड सबसे रि-, लेस रिएक्टिव है क्योंकि वो Reactivityseries में नीचे दिया है। बस Reactivityseries यानी कि क्या, जो मेटल्स रहते हैं वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में लगाए जाते हैं on the basis of their reactivity. या और आपको पूछ सकते हैं सबसे जो रिएक्टिव मेटल कौन सा है, कौन सा है, पो-, पोटेशियम एंड द सोडियम है। बाद में पूछेंगे सोडियम को क्यों केरोसिन ऑयल में डुबो के रखता है, तो हमने देखा हाइड्रोजन गैस लिबरेट होता है और हीट प्रोड्यूस हो जाती है और ये विगरस रिएक्शन है। इसको बचने के लिए टू प्रिवेंट द एक्सीडेंट हम क्या करते हैं, सोडियम को केरोसिन में, केरोसिन ऑयल में लेबोरेटरीज में डुबो के रखते हैं। बस ऐसे सवाल आ जाएगा। और सर इसको याद कैसे रखना है, तो इसको ना आपको याद करना है मतलब करना है। तो देखो यहाँ पर देखो पहले क्या है पोटेशियम, यानी कि मैं आपको एक निमोनिक्स बताता हूँ। यहाँ पर देखिएगा केदारनाथ, केदारनाथ का माली आलू जरा फीका सा पकाता है, यानी कि के यानी कि क्या आपका पोटेशियम यानी कि केदारनाथ, ए नाथ यानी कि क्या एन ए, एन ए यानी कि क्या सोडियम। बाद में क्या है ये थोड़ा याद रखो, सो, सोडियम एंड द कैल्शियम के बीच में लिथियम रहता है, इसके ऊपर कोई ट्रिक नहीं बनी तो लिथियम आपको लिखना है, ध्यान से लिखना है लेकिन। ओके, केदारनाथ का, का यानी कि क्या सी ए यानी कि क्या कैल्शियम, केदारनाथ का माली, ए क्या है माली है, माली यानी कि क्या मैग्नीशियम, केदारनाथ का माली आलू, आलू यानी कि एल्यूमिनियम, जरा यानी कि क्या जिंक जेड एन, फीका यानी कि क्या एफ ई, एफ ई यानी कि क्या आयरन, सा यानी कि क्या टीन एस एन, पी बी यानी कि क्या लीड यानी कि पकाता है, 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 है यानी कि क्या एच यानी कि हाइड्रोजन, क्यू यानी कि क्या सी you copper, हरी, क्यों हरी, हरी यानी कि क्या एस जी, आज, आज यानी कि क्या ए जी सिल्वर, आया यानी कि क्या गोल्ड, यानी कि केदारनाथ का माली आलू जरा फीका सा पकाता है, क्यों हरी आज आए। ये क्या है, इसके न्यूमोनिक्स है। ओके, ए है, ए है आपका पूरा Reactivity series. अभी हम देखते हैं वो एक्टिविटी हमें क्या बताई है। तो यहाँ पर देखिएगा उसके पीछे का कंसेप्ट भी ए Reactivity series ही है, हमने छोड़ा था ना, हाँ अभी इसको हम क्लियर करेंगे। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको टेस्ट ट्यूब दिए हैं, ए, ए टेस्ट ट्यूब है, बी है। एग्जाम में आपको पूछेंगे कि बताओ ए में रिएक्शन होगा या बी में होगा, यानी कि ए में रिएक्शन फिजिबल है या बी में फिजिबल है। फिजिबल यानी कि रिएक्शन होगी या नहीं होगी। तो यहाँ पर देखो सबसे पहले आयरन ने लिया है, यानी कि आयरन यानी कि एफ ई लिया है, बाद में F E C U S O four copper sulphate का सॉल्ट सॉल्यूशन दिया है। अभी ये रिएक्शन होगी या नहीं, तो सबसे पहले बताओ यहाँ पर एफ ई है एंड द सी यू है। आपको क्या करना है, Reactivity series याद रखनी है। यानी कि क्या देखो, केदारनाथ का माली आलू जरा फीका पकाता है। केदारनाथ यानी कि के, के यानी कि क्या पोटेशियम, नाथ केदारनाथ यानी कि एन एम यानी कि क्या सोडियम, केदारनाथ का का यानी कि क्या सी ए कैल्शियम। ओके हाँ, केदारनाथ का माली, माली यानी कि क्या मैग्नीशियम, आलू जरा फीका सा पकाता है, यानी कि अभी देखो हाँ, और बाद में क्या था है, और बाद में क्या था क्यों हरी आ गए, इसके नीचे अभी जगह नहीं है, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, क्या लिख रहा हूँ देखो, नहीं नहीं आपको मैं बताता हूँ क्या क्या है, याद रखो। एफ ई है एंड द सी यू है। अभी Reactivity series में देखिएगा, देखो हम्म यहाँ पर रिएक्शन क्या था, सी यू था एंड क्या था एफ ई था, क्या था C U and the F E था। तो मुझे बताओ कॉपर कहाँ पर है और आयरन कहाँ पर है। तो देखिए ये देखो आयरन आपका ऊपर है और कॉपर देखो नीचे है, यानी कि आयरन क्या है ज़्यादा रिएक्टिव है किसके मुकाबले, कॉपर के। तो आयरन क्या करेगा, कॉपर को ना डिस्प्लेस कर देगा, क्या कर देगा, डिस्प्लेस कर देगा। यानी कि देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिएगा ध्यान से, हम्म ओके हाँ, ये जो, ये जो आयरन जो रहता है एफ ई और Reactivity series में ऊपर है और कॉपर क्या है नीचे है, तो एफ ई है सी यू को डिस्प्लेस कर देगा और क्या बनेगा F E S O four बनेगा, क्या बनाएगा F E S O four बनाएगा और सी यू को बाहर निकालेगा। यानी कि ये रिएक्शन फिजिबल है, ये रिएक्शन टेक्स प्लेस होती है। लेकिन अभी देखो यहाँ पर टेस्ट ट्यूब बी में क्या किया गया है, टेस्ट ट्यूब बी में उन्होंने क्या लिया है, कॉपर लिया है। ओके हाँ, और सॉल्यूशन कैसा है, एफ एस ओ फोर का है, एफ ई एस ओ फोर। मैंने आपको बताया था ये आयरन सबसे ऊपर रहता है, यानी कि ये स्ट्रॉन्ग है और ये लेस स्ट्रॉन्ग है, नीचे रहता है, तो ये इसको कभी भी डिस्प्लेस नहीं करेगा, ये रिएक्शन कभी भी टेक्स प्लेस नहीं हो जाएगी, ये रिएक्शन फिजिबल नहीं है। ओके, इनमें क्या रहता है, एक स्ट्रॉन्ग मेटल जो रहता है वो वीक मेटल को उसके सॉल्ट में से निकाल देता है बाहर, यानी कि डिस्प्लेस कर देता है, और इस रिएक्शन को हम कहते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। ओके, ऐसे ही सवाल आएगा, इसके बाहर कोई सवाल नहीं जाएगा।
अभी हम देखते हैं आगे। अभी देखो यहाँ पर ध्यान से देखो, अभी उन्होंने बताया है reaction of metal with the non metal. क्या जब होगा, जब मेटल का आपका रिएक्शन नॉन मेटल के साथ हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, देखो कुछ नहीं होगा, सॉल्ट बनेगा। क्या बनेगा, सॉल्ट बनेगा। एग्जाम्पल यहाँ पर देखिएगा, मेटल लिया है Na और नॉन मेटल लिया है क्लोरीन, तो क्या बनेगा, NaCl बनेगा। और बैलेंस करना है तो यहाँ पर क्लोरीन दो था और यहाँ पर एक ही, ए, इसलिए यहाँ पर दो लिखा उन्होंने। सोडियम कितना बन गया, दो, इसलिए सोडियम के आगे भी दो लिखा और ये बैलेंस हो गया। आपको बस याद रखना है metal react with non metal gives us, क्या मिलेगा आपको, सॉल्ट का सॉल्यूशन मिलेगा। और आयोनिक कंपाउंड है, आयोनिक कंपाउंड यानी कि क्या, इस चैप्टर में हम आगे थोड़ी देर में देखेंगे, तब तक थोड़ा सा वेट करिएगा। अभी देखो यहाँ पर, यहाँ पर देखिएगा, अभी हम केमिकल प्रॉपर्टीज देखेंगे किसका, नॉन मेटल्स का। क्या देखेंगे कि हमने अभी केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ द किसका देखा, मेटल का देखा, अभी नॉन मेटल का देखो। सबसे पहले नॉन मेटल लेना है आपको, कार्बन क्या है आपका, नॉन मेटल है, उसका रिएक्शन ऑक्सीजन के साथ करना है तो आपको क्या मिलेगा, सी ओ टू मिलेगा। और सी ओ टू क्या है, एसिडिक है। क्यों, क्योंकि इसका कंप्लीट कंबंशन हुआ, ऑक्सीजन के साथ जब भी रिएक्शन होगा यानी कि वहाँ पर आग लगेगी और कंबशन रिएक्शन फॉर्म हो जाएगी। ओके, हाँ, अभी सेकंड केस में क्या करना है आपको, ऑक्सीजन थोड़ा सा ही लेना है, ऑक्सीजन की क्वांटिटी थोड़ी सी लेना है। यहाँ पर ऑक्सीजन काफ़ी हाई था, अभी थोड़ी सा ही उसको ऑक्सीजन प्रोवाइड करना है तो क्या बनेगा, कार्बन मोनोऑक्साइड बनेगा। और क्या है, न्यूट्रल बनेगा। क्या बनेगा, न्यूट्रल। और क्या है, पार्शियल कंबशन होगा। अगर आप सोडियम, ये जो नॉन मेटल है, इसका रिएक्शन अगर आप ऑक्सीजन के साथ करोगे तो आपको क्या मिलेगा, SO2 मिलेगा। क्या मिलेगा, मतलब सल्फर डाइऑक्साइड मिलेगा, यानी कि ऑक्साइड मिलता है। तो नॉन मेटल जब भी ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करता है तो नॉन मेटल का ऑक्साइड बनता है। और नॉन मेटल का ऑक्साइड क्या वो रहता है, क्या रहता है, एसिडिक इन नेचर रहता है। बस इतना याद रखो। आगे देखिएगा क्या है, अभी यहाँ पर अगले पेज पर क्या इंपॉर्टेंट है, चलो देखते हैं। यहाँ पर अभी नॉन मेटल लिया है उन्होंने, अभी वो उनका रिएक्शन वाटर के साथ करेंगे। किसके साथ करेंगे, वाटर के साथ करेंगे। यानी कि यहाँ पर देखिएगा नॉन मेटल लिया है उन्होंने क्लोरीन, क्लोरीन गैस रहता है ना, वो नॉन मेटल रहता है। सी एल टू का रिएक्शन एच टू ओ के साथ किया है और मिलता है एच ओ सी एल, यानी कि क्या मिलता है, हाइपोक्लोरस एसिड मिलता है। क्या मिलता है, hypochlorous acid plus H C L मिलता है। क्या मिलता है, H C L plus hypochlorous acid मिलता है। आपको याद रखना है, जब भी, जब भी नॉन मेटल का रिएक्शन वाटर के साथ होता है तो क्या मिलता है, हाइपोक्लोरस एसिड मिलता है और H C L gas liberate हो जाता है। बस इतना याद रखो। ओके, हम्म, यहाँ पर देखिएगा बाद में क्या हो जाता है। अरे मतलब यानी कि क्या, देखो सी एल टू है, ओके, एच टू ओ को मैं ऐसे लिखता हूँ, एच ओ एच लिखता हूँ। अभी क्या मिलता है, चलो मैं आपको बताता हूँ।
इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आता है, मेटल रहता है। ओ ओ क्या है, नॉन मेटल है, तो ओ एच के ऊपर कौन सा चार्ज रहता है, नेगेटिव रहता है। क्लोरीन नॉन मेटल है यानी कि इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो क्या होगा, यहाँ पर दो क्लोरीन है, सी एल सी एल ऐसे को, ओके, और दोनों के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, तो ये positive and the negative attract हो जाते हैं और एच सी एल बनाते हैं। देखो यहाँ पर बन गया, एच सी एल बन गया। हाँ, अभी बाकी क्या बचा है, देखो एक क्लोरीन बचा है और एक ओ एच बना बचा है, तो एक ओ एच बचा है और क्या बना है, सी एल बचा है, यस, हाइपोक्लोरस एसिड। समझा आपको? ओके, चलो आगे। अभी देखो reaction of the acid dilute acid with non metal, मतलब अगर आप डाइल्यूट एसिड लोगे, यानी कि सबसे पहले नॉन मेटल उन्होंने लिया है क्लोरीन, बाद में आपका एच बी आर लिया है यानी कि एसिड हाइड्रो हाइड्रोजन ब्रोमाइड लिया है, ओके, ये डाइल्यूट है। अभी क्या होगा, देखो यहाँ पर देखो हाइड्रोजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज रहता है, क्लोरीन के ऊपर नेगेटिव चार्ज रहता है, तो क्या बनेगा, एच सी एल बनेगा। क्या बनेगा, एच सी एल बनेगा, ओके, हाँ एच सी एल बना। हाँ, बाद में क्या बने बचेगा, सिर्फ बी आर बचेगा। बी आर यानी कि बी ब्रोमीन निकलेगा। ये रिएक्शन उन्होंने क्या किया है, बैलेंस किया है। इसको बैलेंस कैसे करते हैं, चलो देखते हैं। क्लोरीन यहाँ पर कितना है, एक है, और यहाँ पर कितना है, दो है, तो इसके आगे दो लगाओ। सर यहाँ पर दो लगाने से हाइड्रोजन भी दो बन गए, तो हाइड्रोजन यहाँ पर कितना, एक ही है ना, तो यहाँ पर दो लगाया मैंने। अभी ब्रोमीन कितना बन गया सर, दो बन गए। ब्रोमीन यहाँ भी कितने, दो है, ये रिएक्शन बैलेंस हो गया। नेक्स्ट देखो, आपका रिएक्शन करना है नॉन मेटल का हाइड्रोजन के साथ, ओके, हाँ, तो यहाँ पर नॉन मेटल लिया है सल्फर और उसका हाइड्रोजन के साथ करोगे तो हाइड्रोजन सल्फाइड मिलेगा। क्या मिलेगा, हाइड्रोजन सल्फाइड मिलेगा आपको। समझा इतना क्यों, क्योंकि देखो हाइड्रोजन सल्फाइड मिलेगा, हाइड्रोजन का बैलेंस एक रहता है, सल्फाइड का दो रहता है, इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करो, ए, क्या मिलेगा, एच टू एस मिलेगा। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हाइड्रोजन सल्फाइड मिलेगा। नाइट्रोजन लिया तो क्या बनेगा, अमोनिया मिलेगा, एन एच थ्री मिलेगा। ओके, समझा आपको, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी याद रखो। चलो अभी हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक देखते हैं, आयोनिक कंपाउंड यानी कि क्या। सर देखो आयोनिक कंपाउंड यानी कि क्या, ऐसा कंपाउंड जिसमें आयंस प्रेजेंट है। सर आयंस यानी कि क्या, सर आयंस यानी कि कैटायन एंड द एनायन उसमें प्रेजेंट रहेगा, यानी कि charges positive and the negative charges उसके अंदर प्रेजेंट रहेगा। सर कुछ नहीं समझा, तो देखो ये सबसे पहले कैसे फॉर्म होते हैं मैं आपको बताता हूँ। आयोनिक कंपाउंड यानी कि हम जानते हैं बचपन से N A C L sodium chloride, जब भी आप इसको वाटर में डिसोसिएट करोगे तो N A plus and the C L minus charge आ जाएगा। इसको पॉजिटिव को कैटायन कहते हैं, नेगेटिव को अनायन कहते हैं, यानी कि पॉजिटिव नेगेटिव यानी कि ये आयंस है, तो इसलिए आयोनिक कंपाउंड रहता है एन ए सी एल। सर ये कैसे बना, तो चलो मैं बताता हूँ आपको, स्टोरी बताता हूँ। एन ए का एटॉमिक नंबर ग्यारह रहता है और इसका सत्रह रहता है। टू एट वन है इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, इसका टू एट सेवन है। आउटर।
आउटरमोस्ट ऑर्बिट में एक इलेक्ट्रॉन है, आउटरमोस्ट ऑर्बिट में सात इलेक्ट्रॉन है। अगर Na को स्टेबल होना है तो उसके आउटरमोस्ट ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, लेकिन अभी कितना एक, तो इसलिए जो Na है वो एक इलेक्ट्रॉन इसको सोडियम क्लोरीन को डोनेट करेगा। क्यों? क्योंकि इसके पास सात है, अगर एक आ जाता है तो आठ बनेंगे, तो क्लोरीन के भी आठ बनेंगे और आउटर मोस्ट ऑर्बिट में और सोडियम के भी, यानी कि दोनों को भी आठ मिलेंगे। तो ये सोडियम क्या करता है, अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है, इसलिए उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ, आ जाता है। और क्लोरीन क्या करता है, एक एक्सेप्ट करता है, तो इसके ऊपर negative charge, positive and the negative attract हो जाते हैं और हमें क्या मिलता है, आयोनिक कंपाउंड मिलता है। बस इतना समझा आपको। हाँ, ये जो आयोनिक कंपाउंड जो रहता है वो क्रिस्टलाइन इन नेचर रहता है। क्या रहता है, crystalline in the nature. Sir थोड़ा सा कुछ समझिएगा, देखो, और ये सबके सब आयोनिक कंपाउंड्स का स्ट्रक्चर जो रहता है वो अलग अलग रहता है। तो मैं आपको बताता हूँ, मान लो एक क्या है, Na है, और Na किसके साथ रहेगा, Cl के साथ रहेगा, ए नेगेटिव है। Cl किसके साथ बॉन्ड बनाएगा, Na के साथ बनाएगा। Na के साथ कौन बनाएगा, Cl बनाएगा, यानी कि नेगेटिव। ओके, यहाँ पर क्या है, Na ए क्या है, पॉजिटिव है, तो नीचे क्या आ जाएगा, Cl आ जाएगा, यानी कि नेगेटिव। यहाँ पर नेगेटिव, यहाँ पर भी नेगेटिव, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव, Na आ जाएगा। यहाँ पर नेगेटिव आ जाएगा और यहाँ पर पॉजिटिव आ जाएगा। और यहाँ पर देखो, यहाँ पर पॉजिटिव, यहाँ पर नेगेटिव, यहाँ पर, यहाँ पर पॉजिटिव आ जाएगा और यहाँ पर नेगेटिव। अभी देखो ध्यान से, ये नेगेटिव चार्जेस किस किस से घिरा हुआ है, पॉजिटिव से सिर्फ घिरा हुआ है, और इसको हम कहते हैं स्ट्रॉन्ग इंटरमोलिकुलर फोर्सेस कहते हैं। ओके, और ये पॉजिटिव चार्ज किस किस से घिरा है, नेगेटिव चार्ज से घिरा है। देखो ऊपर भी नेगेटिव, बाजू में, आजू में, सब जगह नेगेटिव, यानी कि इसको हम कहते हैं स्ट्रॉन्ग इंटरमोलिकुलर फोर्सेस। और जो इनका अरेंजमेंट है वो किससे बनता है, वो उनके ऊपर ये जो क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर का अरेंजमेंट किसके ऊपर डिपेंड रहता है, साइज ऑफ द पॉजिटिवली, मतलब पॉजिटिव कैटायन का क्या साइज है एंड आपके अनायन का साइज, इनके ऊपर डिपेंड रहता है। बाद में क्या इनके ऊपर मैग्नीट्यूड, मतलब इनका कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फोर्स है, मैग्नीट्यूड इस दो मतलब पॉजिटिव एंड द नेगेटिव में कितना ज़्यादा फोर्स है, इसके ऊपर ही डिपेंड रहता है। ओके, हाँ, तो इसलिए इनका जो क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर रहता है सब आयोनिक कंपाउंड्स का अलग अलग रहता है। अभी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक देखेंगे, properties of the ionic compound. तो ध्यान से यहाँ पर देखिएगा, अभी हम प्रॉपर्टीज़ एक बाय एक डील करते हैं, एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ पर देखिएगा फर्स्ट प्रॉपर्टी उन्होंने क्या बताया है। तो यहाँ पर एक मिनट थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ। हम्म, हम्म, देखो आयोनिक, आयोनिक कंपाउंड का अभी हम प्रॉपर्टी देखेंगे और प्रॉपर्टी नंबर वन यहाँ पर बताया गया है, आयोनिक यानी कि Na and Cl यानी कि पॉजिटिव एंड द नेगेटिव साथ आ जाते हैं और एक बॉन्ड बनाते हैं NaCl, और ये बॉन्ड का नाम है आयोनिक बॉन्ड, और ये सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहता है। अगर इसको ब्रेक करना है तो इसको मुझे हाईली हीट करना पड़ेगा, यानी कि इसका मेल्टिंग, आयोनिक कंपाउंड का मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट क्या रहता है, ऑलवेज हाई रहता है। क्या रहता है, ऑलवेज हाई रहता है। क्यों देखो, अ, क्यों देखो, क्योंकि उनके बीच में एक स्ट्रॉन्ग अट्रैक्टिव फोर्स रहता है between the positive and the negatively charge ion.
दैट्स वाई स्ट्रॉन्ग जो आयोनिक कंपाउंड रहते हैं वो स्ट्रॉन्ग रहते हैं, इसलिए वो सॉलिड स्टेट में रहते हैं और वो हार्ड रहते हैं। क्या रहते हैं? हार्ड रहते हैं। अगर आप नमक को ऐसे क्रश करोगे तो वो ब्रिटल, मतलब वो उसका आ, मतलब वो टुकड़ों में बिखर जाएगा, यानी कि वो ब्रिटल रहता है, इसलिए वो broken easily into pieces by applying pressure. यहाँ पर बताया है इनके बीच में स्ट्रॉन्ग इंटरमोलिकुलर फोर्सेस रहता है, इसलिए इसलिए इनको ना लार्ज एनर्जी प्रोवाइड कर मतलब हमें करनी पड़ती है उनको तो तोड़ने के लिए, वो बॉन्ड ब्रेक करने के लिए। तो इसलिए इसका melting and the boiling point क्या रहता है? हाई रहता है। गिव रीजन के लिए पूछ सकते हैं इनका मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट क्यों हाई रहता है, तो आपको बताना है इसका जो स्ट्रॉन्ग इंटरमोलिकुलर फोर्सेस रहता है, इसकी वजह से इसका melting and the boiling point सबसे हाई रहता है। आयोनिक कंपाउंड रहते हैं वाटर में डिसॉल्व रहते रहते होते हैं, लेकिन अगर आप उनको केरोसिन, पेट्रोल वगैरह इसमें डिसॉल्व करोगे तो वो डिसॉल्व नहीं हो जाता। क्यों? क्योंकि बताता हूँ आपको, एक है एन ए सी एल है, तो वाटर यहाँ पर आ जाता है, वाटर यहाँ पर आ जाता है, वाटर यहाँ पर आ जाता है, एच टू ओ, ओके। और ये वाटर के ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज रहता है और एन ए के ऊपर पॉजिटिव। तो क्या करता है, A water, A water, A oxygen, A oxygen, N A के ऊपर फोर्स अप्लाई करते हैं और क्लोरीन से उससे दूर भगा के ले जाते हैं, यानी कि उनका डाइवोर्स करवा देते हैं, यानी कि ये डिजॉल्व हो जाते हैं, ओके। हाँ, लेकिन ये ऐसे केरोसिन एंड द पेट्रोल में नहीं हो पाता, तो इसलिए जो आयोनिक कंपाउंड्स रहते हैं वो सॉल्युबल रहते हैं वाटर में, लेकिन केरोसिन वगैरह अल्कोहल वगैरह रहेगा उसमें वो डिजॉल्व नहीं होते, ओके। इतना समझा आपको। अभी हम देखते हैं उसका आखिरी प्रॉपर्टी क्या है। तो यहाँ पर उन्होंने बताया है, देखो इस एक्टिविटी में उन्होंने क्या किया है, यहाँ पर बल्ब लगाया है, एक नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज यानी कि कैथोड रहता है और पॉजिटिव चार्ज यानी कि एनोड रहता है, इतना याद रखो। अभी उन्होंने पूछा है कि ये जो बल्ब है वो ग्लो करेगा या नहीं। उन्होंने सबसे पहले एक क्या लिया है, यहाँ पर, यहाँ पर देखो जो पॉजिटिव ए, एक एंड है, एक इलेक्ट्रॉन है, ओके। इसके ऊपर कौन सा चार्ज है, नेगेटिव, यानी कि नेगेटिव यानी कि क्या कैथोड कहेंगे, क्या कहेंगे, कैथोड, ओके। हाँ, और ये बैटरी के नेगेटिव एंड से कनेक्ट रहता है और यहाँ पर बैटरी का पॉजिटिव एंड है, इसको हम कहेंगे एनोड, क्या कहेंगे, एनोड कहेंगे, क्या कहेंगे, एनोड कहेंगे, क्या कहेंगे हम इसको एनोड कहेंगे, क्यों, क्योंकि ये पॉजिटिव चार्ज है बैटरी का। और यहाँ पर उन्होंने बल्ब लगाया है और ऐसे कनेक्ट किया है। अभी अगर, अगर आप यहाँ पर सॉलिड स्टेट आयोनिक कंपाउंड लोगे तो ना इनके जो इलेक्ट, इलेक्ट्रॉन है वो इनमें से फ्लो नहीं होगा, इसलिए बल्ब पे ग्लो नहीं होगा। तो इसको क्या करना है हमें, देखो इसलिए सॉलिड स्टेट में कैन नॉट, यहाँ पर कैन नॉट है, अभी गया है, वो कैन नॉट कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी. जब भी आयोनिक कंपाउंड आपका सॉलिड स्टेट में होगा वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करेगा। लेकिन आप इसको अगर मोल्टन स्टेट में रखते हो तो N A and the C L S separate हो जाएगा। मोल्टन यानी कि आपको हीट करना है उसको, तो जो एन ए जो रहता है उसके ऊपर N A plus positive charge रहता है, इसलिए वो कैथोड की तरफ अट्रैक्ट हो जाता है। देखो यहाँ पर एक कैथोड की तरफ एन ए चला जाएगा, ये जो एन ए है ये किसके तरफ जाएगा, कैथोड की तरफ जो आएगा, ओके। और सी एल, ये जो सी एल था उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, तो इसलिए किसके ऊपर अट्रैक्ट हो जाएगा, जहाँ पर पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव यानी कि एनोड की तरफ चला जाएगा। बस इतना समझा। हाँ, तो यहाँ पर देखो सी एल माइनस यानी कि सी एल माइनस यानी कि उसके पास एक इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, तो सी एल माइनस क्या करेगा, जब भी ए एनोड के पास चला जाएगा एक इलेक्ट्रॉन जो उसके पास एक्स्ट्रा है उसको डोनेट कर देगा और ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से फ्लो होना चालू करेगा। अब फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन यानी कि क्या, इलेक्ट्रिसिटी, तो इसलिए बल्ब क्या करेगा, ग्लो करेगा। तो हमें क्या याद रखना है, जब भी आयोनिक कंपाउंड रहेगा वो सॉलिड स्टेट में वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता, molten and the fuse state में वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है। बस अभी हम देखेंगे Metallurgy यानी कि क्या, क्या देखेंगे Metallurgy यानी कि क्या। देखो सबसे पहले Metallurgy का मैं आपको डेफिनेशन बताता हूँ। Metallurgy में हमें क्या करना पड़ता है, एक और होता है, और में से मेटल निकालना पड़ता है और मेटल का प्यूरिफिकेशन करना पड़ता है। इस प्रोसेस को हम कहते हैं Metallurgy. सर कुछ नहीं समझा, देखो यहाँ पर देखते हैं आगे क्या है, आपको समझ में आ जाएगा। और यहाँ पे सबसे पहले जब भी आप Metallurgy पढ़ेंगे तो सबसे पहले आपको कुछ डेफिनेशन मालूम होनी चाहिए। ओके, हाँ अभी देखो, मान लो, मान लो कि मुझे एक एक्स टाइप का एक मेटल चाहिए, उसके लिए मैं अर्थ क्रस्ट में जाऊँगा और यहाँ पर बहुत सारे मिनरल्स रहेंगे, A mineral, A mineral, A mineral, okay. लेकिन ना, हाँ, इस मिनरल में ए मेरा, मुझे जो मेटल चाहिए एक्स वाला, ये तीनों में, में भी मिल रहा है, लेकिन मैं इनको इकोनॉमिकली मतलब कम खर्चे में निकालना चाहता हूँ बाहर। तो ये जो ऊपर वाला मिनरल है वो मैं आसानी से कम खर्चे में इकोनॉमिकली बाहर निकाल सकता हूँ। ए नहीं, ए भी नहीं निकाल सकता क्योंकि ज़्यादा पैसा खर्च हो जाएगा। तो मैंने इस मिनरल को निकाला, ओके। अभी इस, इस मिनरल में से मुझे क्या चाहिए था, एक्स चाहिए था, और मैंने एक्सट्रैक्ट किया, ओके, कैसे, इकोनॉमिकली। तो इस मिनरल को हम कहेंगे और कहेंगे। तो देखिए, the mineral from which metal can be separated economically. इस मिनरल में से मैंने मेटल सेपरेट किया है लेकिन मुझे खर्चा कम आया है इकोनॉमिकली, तो इस मिनरल को आज से हम कहेंगे और। तो क्या है, और कहेंगे। लेकिन जो ये जो और रहता है, इस और के साथ ना गैंग भी रहता है। सर गैंग यानी कि क्या, गैंग यानी कि क्या रहती है, इम्प्योरिटीज रहती है, सॉइल, सैंड, रॉकी सब्सटेंस वगैरह रहते हैं, इनको हम कहते हैं, ये इस इम्प्योरिटीज को कहते हैं गैंग। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले मिनरल में से और निकालना है, तो और के साथ क्या रहेगा, गैंग रहेगा। तो जो इम्प्योरिटी है और में से वो हमें निकालनी है, तो इसलिए हमें पहला प्रोसेस करना पड़ता है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द ओर। देखो यहाँ पर क्या, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द ओर यानी कि क्या, इस गैंग को इस ओर में से हटाना, इसको कहते हैं कॉन्सेंट्रेशन। और ये Metallurgy की फर्स्ट स्टेप है। और अभी हम देखते हैं basic principle of the, uh, metallurgy. आपको Metallurgy का डेफिनेशन तो मैंने बताया, ओके, थोड़ा सा पढ़ लो, ओके। यहाँ पर दिया है, देखो मेटल को क्या किया जाता है, एक्सट्रैक्ट किया जाता है, बाद में मेटल को प्यूरिफाई किया जाता है, और ये जो प्रोसेस डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस रहता है इसको हम क्या कहते हैं, Metallurgy कहते हैं।
अभी हमारा टारगेट है और एंड द गैंग को सेपरेट करना और इस प्रोसेस को हम कहते हैं आ, क्या कहते हैं कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द ओर. मैं आपको एक चार्ट यहाँ पर ड्रॉ करके दिखाता हूँ कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओर किस किस टाइप का होता है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिएगा कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द ओर किस प्रकार का होता है। ओके, यानी कि ओर का कॉन्सेंट्रेशन यानी कि क्या गैंग को हटाना है। तो सबसे पहले रहता है ग्रेविटी मेथड। क्या रहता है? ग्रेविटी मेथड रहता है और इसमें एक विल्फ्ले टेबल मेथड है और नेक्स्ट क्या है, एक हाइड्रोलिक सेपरेशन है। बस इतना याद रखो। हाँ ओके, मैं आगे आपको बताने वाला हूँ, लेकिन पाई चार्ट मतलब एक ट्री डायग्राम आपको बता रहा हूँ। बाद में आपको क्या करना है, हाँ बाद में एक रहता है मैग्नेटिक सेपरेशन और बाद में रहता है एक फ्रोथ फ्लोटेशन मेथड और लास्ट में है लीचिंग। ये इसके कुछ टाइप्स है। ओके, एक वन बाय वन डील करेंगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें से एक दो या चार मार्क्स के लिए हंड्रेड परसेंट वो पूछेंगे और इनके डायग्राम आपको निकालने हैं। कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द ओर का मीनिंग मैंने बताया है। चलो अभी हम देखते हैं इस ओर को हम सेपरेट करते हैं by the gravitational method. Gravitational method में आता है पहले विल्फ्ले टेबल मेथड। देखो एक विल्फ्ले टेबल रहता है और ये ऐसे स्लोप स्लैंटली क्या किया जाता है, अरेंज किया जाता है। और ये जो ये जो टेबल रहता है वो वाइब्रेट हो जाता है, ऐसे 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 टेबल क्या हो जाता है, वाइब्रेट हो जाता है। ऊपर से ओर को ऐसे छोड़ते हैं और वाटर भी छोड़ते हैं। तो ओर के साथ क्या रहता है, गैंग रहता है। ये क्या है, ओर है और क्या है, गैंग है। ओके, हम्म, गैंग यानी कि क्या, गैंग गैंग यानी कि स्पेलिंग गलत है। ओके, लेकिन फिर भी याद रखो G I N G U E A है उसका स्पेलिंग। ओर में रहते हैं मेटल्स, इसलिए ये हैवी रहते हैं। ये क्या रहते हैं, हैवी रहते हैं। और गैंग इम्प्योरिटीज है इसलिए वो क्या रहती है, लाइट रहती है। तो क्या हो जाएगा, ये पानी इसके ऊपर पड़ने से जो गैंग है वो पार्टिकल ऊपर ऊपर फ्लोट हो जाएगा और यहाँ से ऐसे सीधा नीचे आ जाएंगे और गैंग को सेपरेट किया जाएगा। लेकिन ये जो और जो हेवी मटेरियल है वो स्लिट के अंदर ऐसे फंस जाएंगे। स्लिट यानी कि, यानी कि क्या रहता है ऐसे, मतलब स्लिट यानी कि देखो ऐसे, मतलब खाई जैसा रहता है, इसको कहते हैं स्लिट। नहीं तो आ, क्या कहते हैं, रिफल्स कहते हैं। क्या कहते हैं, नैरो रिफल्स कहते हैं। तो इसमें अटक जाएगा, लेकिन टेबल वाइब्रेट हो रहा है तो इसलिए धीरे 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 एंड पर जाएगा और ऐसे नीचे आ जाएगा और हम और जो हेवी पार्टिकल है वो बाहर निकालेंगे और यहाँ से हमने गैंग निकाला है। यस, सेपरेट हुआ। इसको ही हम कहते हैं concentration of the ore on the basis of the gravitation. बस इतना समझा। चलो आगे आगे देखो, उन्होंने बताया है यहाँ पर हाइड्रोलिक सेपरेशन मेथड है, मतलब ग्रेविटी का है, एक है सेकेंड सब टाइप है। ओके, हाँ अभी क्या है हाइड्रोलिक सेपरेशन मेथड। चलो आगे देखते हैं क्या होता है। देखो हाइड्रोलिक सेपरेशन मेथड में आपको एक ऐसे अपरेटस है, इनके डायग्राम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैं पहले ही आपको बता रहा हूँ। आपको सबसे पहले डायग्राम ड्रॉ करना है एग्जाम में अगर आता है तो। यहाँ पर देखो हाइड्रोलिक सेपरेशन मेथड में क्या रहता है, एक ग्रेविटी के ऊपर ही डिपेंड है, यानी कि जो वेट पार्टिकल होगा वो नीचे जाएगा, जो लाइट पार्टिकल रहेगा वो फ्लोट हो जाएगा और इसको हम क्या करेंगे, अलग अलग करेंगे। अभी यहाँ पर देखो hydraulic separation method on the basis of the gravitation. यहाँ पर एक जो अपरेटस रहता है, टैंक रहता है, वो आपके चक्की जैसे रहता है, मिल जैसे रहता है। क्या मिल जैसे रहता है। यहाँ से वाटर यहाँ पर फोर्सफुली अप्लाई किया जाता है, यानी कि फुल प्रेशर से वाटर यहाँ पर ऊपर जा रहा है अभी।
ऊपर से डाला जाता है, क्या जाता डाला जाता है और और के साथ क्या रहता है, और के साथ रहता है गैंग। ये जो गैंग रहता है वो लाइट पार्टिकल होते हैं, इसलिए ऊपर से ऐसे जब भी टैंक भरेगा, मतलब ये जो प्रेशर फुल वाटर आ रहा है ना, उसकी वजह से ऊपर ही रहेंगे और धीरे धीरे से बाहर निकलेंगे इस आउटलेट से, इस आउटलेट से निकले निकलेंगे। लेकिन जो और है उसके अंदर मिनरल्स प्रेजेंट है, ये ज़्यादा हेवी हेवी होने के कारण ऐसे नीचे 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 सेटल हो जाएंगे। ये जो प्रेशर पानी ऊपर नीचे से ऊपर जा रहा है वो उसके ऊपर डिपेंड मतलब कुछ अफेक्ट नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि और के पार्टिकल ज़्यादा हैवी है, इसलिए वो ग्रेविटी की वजह से नीचे सेटल हो जाएंगे और हम इनको यहाँ से यहाँ से बाहर निकाल निकालेंगे। बस इतना समझा। हाँ, और ये गैंग ऊपर से बाहर निकालेंगे। और ये था हमारा हाइड्रोलिक सेपरेशन मेथड। और इसमें भी वेट का मैटर कर रहा था, यानी कि ग्रेविटी उनके ऊपर डिपेंड कर रही थी, इसलिए वो क्या है, ग्रेविटेशनल सेपरेशन मेथड है। वेलफेटेबल हो गया, हाइड्रोलिक हो गया। अभी हमने एक सब टाइप देखा था मैग्नेटिक सेपरेशन मेथड। यहाँ पर देखो क्या रहता है, डायग्राम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, फिर से एक बार बता रहा हूँ आपको। यहाँ पर देखो दो रोलर्स रहते हैं, इनमें से एक रोलर को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की जाती है। जब भी आप मेटल को इलेक्ट्रिसिटी दोगे तो उसके ऊपर एक प्रॉपर्टीज हो जाती है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी आ जाती है। और दूसरा रोलर जो रहता है वो नॉन मैग्नेटिक रहता है, एन एम। यहाँ पर क्या रहता है, नॉन, और उसके ऊपर एक ऐसे बेल्ट लगाया जाता है ब्रास का या लेदर का, और ये क्या रहता है, ये नॉ ये क्या रहता है, नॉन मेटेलिक रहता है, यानी कि इसके ये ये जो बेल्ट है वो, वो जो मैग्नेट को क्या करेगा, चिपकेगा नहीं, क्यों? क्योंकि नॉन मैग्नेटिक है। बाद में क्या किया जाता है, और एंड द गैंग यहाँ से यहाँ से डाला जाता है। मान लो हमारा और जो है वो क्या करता है, आयरन है उसके अंदर, तो ये मैग्नेट को ऐसे ऐसे चिपके ही रहेगा, जब भी वो मतलब ऐसे गिरेगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि क्या है, मैग्नेट को ये ऐसे आयरन के पार्टिकल चिपकेंगे एफ के। लेकिन मान लो उसके उसके पास क्या है, इम्प्योरिटीज़ है, यानी कि गैंग भी रहता है ना, हाँ गैंग गैंग जब भी यहाँ पर आ जाएंगे तो कभी भी इसको ये चिपकेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि वो क्या है, नॉन मेटल है, तो इसलिए गैंग ऐसे ऐसे नीचे गिरेंगे और इनको हम सेपरेट कर देंगे। अभी देखो आयरन इसके साथ चिपके ही चिपका ही रहा है ना, हाँ, लेकिन बाद में जैसे जैसे दूर आ जाएगा तो इसका और इसका क्या हो जाएगा, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि वो दूर आ गया। तो इसलिए हेवी होने के कारण, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी गायब होने के कारण ये पार्टिकल जो है वो नीचे ऐसे ऐसे गिरेंगे और हम यहाँ पर और जो है हमारा वो सेपरेट करेंगे। और यहाँ पर ऑलरेडी गैंग भी सेपरेट कर चुके हैं। ये है मैग्नेटिक यहाँ पर सेपरेशन मेथड। यहाँ पर देखो ये मैग्नेटिक रोलर है, ये नॉन मैग्नेटिक रोलर है, ये ब्रास का बेल्ट है, कन्वेयर बेल्ट कहते हैं उसको। अभी देखो ये नॉन मैग्नेटिक जो इंग्रेडिएंट रहेगा वो ऐसे गिरेगा और मैग्नेटिक इस बेल्ट को चिपके चिपकेगा और थोड़ी देर बाद ये भी क्या है नीचे ऐसे गिरेंगे और हम इसे कलेक्टर में कलेक्ट कर देंगे। ओके, बस इतना समझा। यहाँ पर कैसेट रेट का एक एग्जांपल दिया है, इसमें एक नॉन मैग्नेटिक इंग्रेडिएंट रहता है स्टैनिक ऑक्साइड SnO2 और मैग्नेटिक इंग्रेडिएंट रहता है फेरस टंगस्टेट, ऐसे याद रखो। ओके, पूछ सकते हो एक मार्क्स के लिए वगैरह, मुझे नहीं लगता पूछेंगे, लेकिन फिर भी याद रखो। अभी एक आखिरी मेथड हम देखते हैं, froth flotation method. Sir froth यानी कि क्या, देखो यहाँ पर froth flotation method. Sir froth यानी कि क्या, चलो आगे देखते हैं। हम्म।
देखो यहाँ पर अभी हम देखेंगे फ्रोथ फ्लोटेशन मेथड में क्या होता है। तो यहाँ पर देखिए फ्रोथ यानी कि क्या, फ्रोथ यानी कि झाग, यानी कि जब भी हम, जब भी हम यहाँ पर इसमें क्या रहता है, ये थोड़ा से पिक्चर ब्लर आया है, लेकिन देखो मैं आपको समझाता हूँ क्या होता है। यहाँ पर, यहाँ पर रहता है एक टैंक रहता है और यहाँ पर एक फ़ैन रहता है, ओके, इसे एजिटेटर कहते हैं। इस एजिटेटर को एयर का सप्लाई किया जाता है, इसकी वजह से घूमने लगता है। सबसे पहले आपको वाटर यहाँ पर प्लेस करना है और उसके ऊपर इकेलिप्टस ऑयल नहीं तो पाइन ऑयल यहाँ पर डुबो के रखना है, मतलब उसके ऊपर ऐसे लेयर रखना है, ऑयल डालना है। अभी क्या हो जाएगा, कुछ हाइड्रोफिलिक रहते हैं, हाइड्रोफिलिक यानी कि क्या, हाइड्रो यानी कि क्या वाटर, एंड फिलिक यानी कि क्या लविंग, यानी कि ये सेपरेशन सिर्फ और सिर्फ सल्फाइड, सल्फाइड और को सेपरेट करने के लिए यूज़ किया जाता है। किसको? सल्फाइड और को सेपरेट करने के लिए ये यूज़ किया जाता है, ओके। हाँ, अभी जो और जो रहता है वो सल्फाइड और जो रहता है वो हाइड्रोफोबिक रहता है। क्या रहता है? हाइड्रोफोबिक। हाइड्रोफिलिक यानी कि क्या, water loving, and hydrophobic, hydro, यहाँ पर देखो हाइड्रोफोबिक, फोबिक यानी कि वाटर को हेट करेगा, वो वाटर के पास कभी भी नहीं जाएगा। तो यहाँ पर क्या है, वाटर। अभी सल्फाइड और हम बाहर से डालेंगे तो ये नीचे जाएगा क्या वाटर के पास? नहीं, ये ऑयल में ही ऐसे फ्लोट करेगा। और जो इम्प्योरिटीज़ जो गैंग रहता है वो हाइड्रोफिलिक रहता है, और जो गैंग रहता है और के साथ वो यहाँ पर वाटर में चला आ जाएगा। बस इतना समझ। अभी हम एजिटेटर को घुमाएंगे, अगर ऐसे घुमाएंगे तो ये ऊपर ऑयल एंड वाटर मिक्स हो जाएगा और झाग बनेगा, ऐसे झाग बनेगा यानी कि फ्रोथ बनेगा और ये ऊपर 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 ऐसे तरंगने लगेगा। अभी इसके साथ क्या हो जाएगा, जब भी टैंक फुल भरेगा तो ऊपर से यहाँ से मान लो यहाँ से ओके एक आउटलेट है, यहाँ से हमारा और जो है सल्फाइड का वो बाहर निकलेगा, ओके। और जो इम्प्योरिटीज़ किसको लव करती है, वाटर को, तो वो नीचे ही रह जाएगी, सेटल हो जाएगी बाद में, और उसको हम बाहर से नीचे से ऐसे निकालेंगे। देखो यहाँ पर गैंग को निकाला है नीचे से और concentrated of the ore sulphide ore हमने बाहर से फ्रोथ में से निकाला है। ए, ए एयर सप्लाई है, ए एजिटेटर है, इसमें water and the oil pine oil रहता है, ओके। समझा, इतना इम्पोर्टेंट है। अभी हम देखेंगे लीचिंग। अभी क्या देखेंगे, लीचिंग यानी कि क्या। तो लीचिंग यानी कि क्या मैं आपको बताता हूँ। देखो लीचिंग यानी कि क्या, मान लो एक किस लिए एल्यूमिनियम, गोल्ड, सिल्वर के ओर को सेपरेट करने के लिए यूज़ किया जाता है। मान लो यहाँ पर देखो एक सॉल्यूशन लिया जाता है बेस का, <clears throat> mainly लिया जाता है NaOH। बस इतना समझा आपको। हाँ, अभी देखो ए, ए क्या है, और है, ए क्या है, और है, और जो ए मैं इस कलर में दिखा रहा हूँ ए गैंग है, ओके। हाँ, ए थोड़ी देर में क्या होगा, ये और के पार्टिकल NaOH में मिक्स हो जाएंगे। इस NaOH में ये और के पार्टिकल्स भी क्या रहेंगे, मिक्स हो जाएंगे। क्या हो जाएगा, ऐसे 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 मिक्स हो जाएंगे, लेकिन एक्सेप्ट ये जो गैंग है यानी कि जो इम्प्योरिटीज़ है ये इसमें मिक्स नहीं हो जाती। बाद में इस सॉल्यूशन का हम क्या करेंगे, फिल्टर करेंगे। एक ऐसे फिल्टर पेपर में, ऐसे यहाँ पर एक ऊपर फिल्टर पेपर रखा जाता है, यूट्यूब पे या गूगल पे आप देख लीजिएगा कैसे ये करते हैं। अभी ये, ये क्या किएगा, इनका फिल्टर करेंगे। तो फिल्टर करने के बाद ये जो वाटर है यानी कि NaOH है और उसमें हमारा क्या डिजोल्व हुआ है, और जो हमें चाहिए वो यहाँ से बाहर निकलेगा। अरे ऊपर ये इम्प्योरिटीज़, ये जो इम्प्योरिटीज़ है ये ऊपर ऐसे ही रहेगी, यानी कि गैंग जो है वो ऊपर ही रहेगा। और हमें क्या मिला यहाँ पर, पूरा यहाँ पर ग्रीन सॉल्यूशन मिला NaOH, और उसमें क्या है हमारा और है, बस सेपरेट हुआ ना। इसको हम कहते हैं लीचिंग। इसको हम क्या कहते हैं, लीचिंग। अब एक्सट्रैक्शन ऑफ द मेटल है, इसके ऊपर मैं एक थोड़ा सा डिटेल वाइज वीडियो बनाऊंगा, ये मैं फास्ट नहीं आपको समझा सकता, तो इसके ऊपर एक डिटेल वाइज वीडियो बनाऊंगा। ये हम आ, मतलब एक दो दिन के अंदर मैं ये अपलोड कर दूंगा। तो अभी एक इम्पोर्टेंट अभी आखिरी टॉपिक देखते हैं, इसके बाद मैं स्टॉप करूंगा, यानी कि यानी कि आपका चैप्टर ख़त्म, क्विक रिवीजन आपका हो गया। देखो अभी यहाँ पर है corrosion of the metals. Corrosion of the metals यानी कि क्या रहता है, देखो ध्यान से। सबसे पहले उन्होंने आयरन का बताया है। देखो जब भी आयरन जब भी आयरन जब भी आयरन आपका मॉइस्ट एयर के कांटेक्ट में आ जाता है तो उसके ऊपर एक रेडिश सब्सटेंस बनता है, और इस रेडिश सब्सटेंस को कहते हैं F A two O three, F A T two O three dot H two O, और इसको हम कहते हैं रस्ट। क्या कहते हैं, रस्ट। ओके, हाँ, इसको हम कोरोजन कहते हैं। और ये था आयरन, रेडिश सब्सटेंस बनता है, इतना याद रखो। बाद में यहाँ पर बताया है कॉपर। कॉपर जो रहता है वो ग्रीन बन जाता है, क्यों? क्योंकि कॉपर का रिएक्शन जब भी ऑक्सीजन के साथ हो जाता है तो उसके ऊपर एक परत जमा हो जाती है, वो कौन सी, कॉपर कार्बोनेट की, इसलिए वो क्या बन जाता है आपका ग्रीन कलर का बन जाता है। कॉपर कार्बोनेट कैसे रहता है, ग्रीन का रहता है। तो ये देखो, ये एक स्टैचू ऑफ लिबर्टी है, वो पहले अभी ग्रीन हो चुकी है, वो कॉपर से बनी है, क्यों? क्योंकि उसके ऊपर ऑक्साइड का लेयर फॉर्म हो गया, इसलिए वो आपको क्या मिलेगा, कॉपर क्या ले, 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 आपको दिखेगा, ग्रीनिश लेयर का दिखेगा। यहाँ पर दिया है आपका सिल्वर, क्या दिया है, एजी, सिल्वर दिया है। जब भी इसका रिएक्शन एच टू एस मतलब हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ होगा तो इसके ऊपर ये जो आपका सिल्वर था वो ब्लैक कलर का बन जाएगा। कौन से कलर का, ब्लैक कलर का, यानी कि यहाँ पर सिल्वर सल्फाइड मिलेगा। देखो मैंने यहाँ पर लिखा है, बस ये था कोरोजन का। अभी इनका प्रिवेंशन देखते हैं क्या है, आप कैसे प्रिवेंट इसको कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिएगा, आपको क्या करना है, उसका पेंटिंग करना है, ग्रीसिंग करना है, ऑयलिंग करना है, लेकिन ये ना टेम्प्रेरी है। क्यों? क्योंकि देखो मान लो आपने क्या किया, पेंट किया किसी आयरन के ऊपर, ऐसे पेंट किया, अभी ये पेंट थोड़ा सा खरोच वगैरह आ जाती है तो वो पेंट निकल जाता है, तो यानी कि आपका आयरन फिर से ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर सकता है, मॉइस्ट ऑक्सीजन के साथ, और रस्टिंग हो सकती है। तो ये परमानेंट है क्या? नहीं। ओके, तो ये जो पेंट, ऑयल, ग्रीस वगैरह जो है वो क्या है, परमानेंट ऑप्शन नहीं है। तो परमानेंट ऑप्शन मतलब लॉन्ग लास्टिंग जो ऑप्शन रहते हैं अभी हम देखेंगे। तो वो लॉन्ग लास्टिंग जो रहता है, तो देखिए फर्स्ट मेथड है गैल्वनाइजिंग। क्या है? गैल्वनाइजिंग। वेट थोड़ा जूम कर देता हूँ। अभी हम चैप्टर के आखिरी पड़ाव पर यहाँ पर पहुँचे हैं। अभी ये क्या है, गैल्वनाइजिंग है। गैल्वनाइजिंग यानी कि क्या, ये देखो गैल्वनाइजिंग में जेड आई है यानी कि जिंक है, यस, आयरन के ऊपर जिंक का लेयर, जिंक की परत चढ़ा देते हैं। मान लो ये आयरन है, इसके ऊपर अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर जिंक का कोट करेंगे, जिंक को ऐसे ऐसे ऊपर से कोट करेंगे, तो जब भी ऑक्सीजन आएगा तो जिंक के साथ रिएक्शन होगी, आयरन हमारा ऐसे ही बचेगा। ओके, इसको हम कहते हैं गैल्वनाइजिंग, जिंक का कोटिंग करते हैं। याद रखना है गैल्वनाइजिंग में Z I, Z I A I यानी कि जिंक, ऐसे याद रखना है। इसमें स्टेप देखो, कॉस्टिक सोडा में सबसे पहले उसको डुबो डुबो दिया जाता है, यानी कि कॉस्टिक सोडा यानी एन ओ एच। रिंसिंग यानी कि वाटर में फिर से धोया जाता है। बाद में उसका क्या करते हैं, पिकलिंग यानी कि dilute H two S O four में डुबो देते हैं। बाद में फिर से वाटर में, वाटर के साथ रिंस कर देते हैं, यानी कि वाटर के साथ धोते हैं। बाद में उसको फ्लक्स सॉल्यूशन यानी कि जिंक अमोनियम क्लोराइड का रहता है उसमें डुबो देते हैं। बाद में उसको ड्राई करते हैं। बाद में उसको यहाँ पर जिंक का यहाँ पर मोल्टन यहाँ पर मटेरियल है उस जिंक बात में डुबो देते हैं और उसके ऊपर जिंक लग जाता है आयरन के ऊपर। बाद में क्या कहते हैं, उसका इंस्पेक्शन करते हैं, बाद में कूलिंग करते हैं और लास्ट में क्या करते हैं, इंस्पेक्शन करते हैं। ये इनके स्टेप है, मुझे नहीं लगता कोई पूछेगा, लेकिन फिर भी याद रखो, एग्जाम से पहले याद रखो। ओके, हम्म। अभी देखो आगे, आगे क्या है यहाँ पर टिनिंग। क्या है टिनिंग यानी कि क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। कॉपर एंड ब्रास के कुछ मटेरियल्स रहते हैं, उनके ऊपर, उनके ऊपर टीन का लेयर, टिनिंग यानी कि क्या, टीन, टिनिंग में ही टीन है ना, हाँ, उनके ऊपर टीन का लेयर ऐसे ऐसे मोल्टन, पहले टीन को मोल्ट किया जा, मेल्ट किया जाता है, उसके बाद में ऐसे ऊपर लगाया जाता है। तो इसलिए जो कॉपर वगैरह रहता है आपका, तो उसके ऊपर ऑक्साइड का लेयर वगैरह कुछ फॉर्म नहीं होगा, होगा तो आपका प्रिवेंशन होगा कोरोजन से। ओके, हाँ, ये कॉपर और एल्यूमिनियम के बर्तनों के ऊपर, sorry, copper and the brass के ऊपर ये अप्लाई किया जाता है, टीन का कोटिंग वहाँ पर चढ़ाया जाता है। तो ये ग्रीनिश लेयर जो कॉपर क्या होता है ग्रीन बनता है ना, वो नहीं बनता। ओके, अभी हम देखेंगे एनोडाइजिंग। एनोडाइजिंग यानी कि क्या, एनोडाइजिंग यानी कि A for anodizing, A for aluminium.
यानी कि इसमें क्या हो जाता है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर देखिएगा, एक कंटेनर लिया है ऐसे, और एक कंटेनर नेगेटिव एंड से यहाँ पर कनेक्ट है, यानी कि नेगेटिव एंड की क्या कैथोड रहता है, क्या रहता है, कैथोड रहता है। ओके हाँ, और ये पॉजिटिव एंड जो है वो इस हैंगर से कनेक्ट है, और इस हैंगर में क्या लगाए गए हैं, यहाँ पर एल्यूमिनियम के क्या है, यहाँ पर प्लेट यहाँ पर रखा रखे हैं, और यहाँ पर जो सॉल्यूशन है वो S two S O four का है। तो S two S O four जब भी अभी इसको बैटरी से करंट देंगे तो यहाँ पर hydrogen gas and oxygen gas liberate हो जाएगा। S two S O four में से कौन से दो गैस बाहर निकलेंगे, एक हाइड्रोजन एंड दूसरा कौन सा ऑक्सीजन। ओके हाँ, हाइड्रोजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज रहता है इसलिए वो नेगेटिव के तरफ अट्रैक्ट हो जाएगा। तो नेगेटिव कौन है, ये पूरा कंटेनर नेगेटिव है, तो इसके कंटेनर के यहाँ पर हाइड्रोजन गैस जमा हो जाएगा, डिपॉजिट हो जाएगा। ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव रहता है तो पॉजिटिव, पॉजिटिव कौन है, यहाँ पर पॉजिटिव है एंड हमने हैंकर के साथ लगाया है, और ये क्या है, एल्यूमिनियम के प्लेट है। तो ये जो ऑक्सीजन जो है वो किसके साथ ऐसे ऐसे किसके ऊपर डिपॉजिट हो जाएगा, इस प्लेट के ऊपर। यस, इसको ही कहते हैं एल्यूमिनियम या कॉपर के ऊपर ऑक्साइड का लेयर चढ़ा देना, इसको हम कहते हैं एनोडाइजिंग। क्या कहते हैं, एनोडाइजिंग कहते हैं। तो इसलिए मान लो एल्यूमिनियम है, अभी हमने एनोडाइजिंग करके बाहर निकाला है और उसके ऊपर ऑक्सीजन की परत आ गई। तो ये ऑक्सीजन क्या करता है, प्रिवेंट करता है मॉइस्ट एयर को, इसलिए आपका एल्यूमिनियम मतलब ज़्यादा टिकता है। बस इतना समझा आपको, ये था एनोडाइजिंग। पूछ सकते हैं A for anodising, A for aluminium. यहाँ पर अभी चैप्टर एंड हो चुका है, मतलब होने वाला है। यहाँ पर देखिएगा क्या है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग। क्या है इलेक्ट्रोप्लेटिंग, इसमें क्या रहता है देखो, यहाँ पर फिर से एक सेल लिया है, बाद में ये क्या है, ये जो पॉजिटिव एंड है सेल का, वो इसको यहाँ पर सिल्वर का प्लेट है। ये कौन सा प्लेट है, सिल्वर, सिल्वर यानी कि एजी, और इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव यानी कि क्या एनोड है। और यहाँ पर उन्होंने क्या लिया है, जिसको क्या करना है, प्लेट करना है, जिनके ऊपर कोट करना है। ओके, एक, एक गोल्ड स्पून वगैरह रहता है। ओके, हम्म, स्पून हमने लिया है। ओके, अभी इस ये क्या है, नेगेटिव एंड है, और नेगेटिव को हम क्या कहते हैं, कैथोड कहते हैं। ये एल्यूमिनियम का स्पून लिया है। ओके, ये नेगेटिव एंड है इसका, ये क्या है, positive and the negative. Positive पे क्या है, सिल्वर का प्लेट है यानी कि एजी, और नेगेटिव में क्या है, एल्यूमिनियम का स्पून है। और यहाँ पर सॉल्यूशन कौन सा है, ए जी एन ओ थ्री है। इसमें सॉल्यूशन क्या है, A G N O three. Positive end यानी कि एनोड, यहाँ पर क्या है, सिल्वर है, सिल्वर यानी कि क्या, ए जी, सिल्वर यानी कि क्या, ए जी, ऐसे लिखता हूँ। और नेगेटिव यहाँ पर क्या है, स्पून है अपना। ओके, नेगेटिव को हम क्या कहते हैं, कैथोड कहते हैं। क्या कहते हैं, कैथोड। और पॉजिटिव को क्या कहते हैं, पॉजिटिव को क्या कहते हैं, एनोड कहते हैं। क्या कहते हैं, एनोड। ओके, ये मान लो ऐसे है, कनेक्ट है बैटरी के साथ, ये पॉजिटिव एंड थोड़ा बड़ा रहता है ना, और ये नेगेटिव एंड है। बस याद रखो, मैं ठीक से नहीं ड्रॉ कर पाया, लेकिन फिर भी ऐसे याद रखो। ओके, हम्म, अभी देखो क्या हो जाता है।
यहाँ पर देखो ए जी ये टूट जाता है A G plus and N O three minus में। अब ये इसके ऊपर माइनस और इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आता है, तो नेगेटिव चार्जेस कहाँ पर अट्रैक्ट हो जाएंगे, जहाँ पर पॉजिटिव है, यानी कि इस सिल्वर प्लेट की तरफ ए डिपॉजिट हो जाएंगे एन ओ थ्री माइनस क्या, ओके। हम्म, अभी क्या है, ए ए जी का, ए जी से बना है ना, हाँ। जब भी एनोड के ऊपर, एनोड के ऊपर हमेशा क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है। क्या होता है, ऑक्सीडेशन, यानी कि ए जी जो रहता है वो ऑक्सीडेशन यानी कि क्या, ऑक्सीडेशन यानी कि क्या, loss of electron, loss of oxygen, oxidation यानी कि लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो ए जी में से एक इलेक्ट्रॉन लॉस्ट हो जाएगा, क्या हो जाएगा, लॉस्ट हो जाएगा। अब जब भी इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं तो ए जी के ऊपर negative charge, sorry positive charge आ जाएगा। क्या चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव। तो ए जी के ऊपर अभी कौन सा चार्ज आया है, देखो यहाँ पर मैं बताता हूँ। ये क्या था, सिल्वर का स्पून था तो ए जी था, लेकिन ए जी ने एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिया तो ए जी प्लस आ गया। तो ये किसके अट्रैक्ट होगा, नेगेटिव टर्मिनल, यहाँ पर कैथोड की तरफ अट्रैक्ट हो जाएगा और ए ए जी यहाँ पर बैठेगा और जो इलेक्ट्रॉन ऊपर से आया था वो इसके ऊपर ए जी के ऊपर बैठ जाएगा। यानी कि यहाँ पर ये धीरे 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 इस चम्मच के ऊपर ए जी ए जी ए जी ए जी जमा होना चालू कर देगा। यस, इतना ही है सिंपल, इसको हम कहते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग। बाद में है एलोइंग। एलोइंग यानी कि क्या देखिएगा, एलोइंग यानी कि यहाँ पर क्या रहता है, मिक्सचर रहता है। एलोइंग यानी कि क्या, मिक्सचर रहता है मेटल का। क्या रहता है, मेटल का, नहीं तो क्या non metal, metal non metal, इनका मिक्सचर रहता है। इसमें टू और मोर, देखो एक होमोजेनियस मिक्सचर है, इसमें मेटल आपका मिक्स किया जाता है अदर नॉन मेटल्स के साथ इन अ सर्टन प्रोपोर्शन, इसको हम कहते हैं एलॉय। ये ब्रॉन्ज है, ब्रॉन्ज ना किससे बना होता है, 90% उसके कॉपर रहता है और 10% टीन रहता है। ये याद करना है, ये पूछेंगे वो लोग। स्टेनलेस स्टील जो रहता है वो 74% आयरन से बना होता है, 80% क्रोमियम एंड 8% कार्बन। बस ये चैप्टर यहाँ पर एंड होता है। अगर आपको पसंद आता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, आपके दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और प्लीज़ लाइक करिएगा। और कुछ डाउट होगा तो कमेंट में आप पूछ सकते हो। मैं ये जो एक्सट्रैक्शन ऑफ द मेटल है उसके ऊपर जल्द ही वीडियो बनाऊंगा। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आपको क्या करना है, पढ़ाई करनी है। जय हिंद, जय भारत। चलो बाय बाय।